जय हिंद साथियों, आपका उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल से संबंधित ट्रेनिंग का एक नोटिस वायरल हो रहा है, तो इस नोटिस की हर एक बार चीज़ों के बारे में हम लोग जानकारी करेंगे कि जो आईटीआई पीटीआई का से संबंधित एक नोटिस आया है, कब का है, आपका ट्रेनिंग कब से स्टार्ट हो सकता है, एक अनुमान लगाया जाएगा और वो भी कैलकुलेशन के आधार पे कि इनका ट्रेनिंग अगर कितना महीना होता है तो कितने महीने बाद आपका ट्रेनिंग हो सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये जानते हैं कि ये लेटर कहाँ से भेजा गया है। तो ये लेटर जो है सिग्नेचर बिल्डिंग यानी कि आपका हेडक्वार्टर से भेजा गया है और आपका किस ब्रांच से, ट्रेनिंग ब्रांच से, जो आपका प्रशिक्षण है। उसके बाद किसको भेजा गया है, समस्त पुलिस आयुक्त उत्तर प्रदेश। तो आपको फ्रेंड्स बता दें, ये जो पुलिस आयुक्त यानी कि कमिश्नर ऑफ पुलिस जो पोस्ट होता है, एडीजी रैंक इस पे होते हैं। कौन? एडीजी रैंक। जैसे आपका कानपुर हो गया, प्रयागराज, बनारस, लखनऊ, मेरठ, आगरा, इन सब जगहों पे अब कौन बैठ-, बैठता है, आयुक्त बैठते हैं, पुलिस आयुक्त बैठते हैं, ठीक है। तो ये उन लोगों के लिए हो गया। समस्त वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक या पुलिस अधीक्षक यानी कि आपका एसएसपी और एसपी जो आपके डिस्ट्रिक्ट के होते हैं, जैसे आपका गोरखपुर, देवरिया, ये सब हो गए। समस्त सेना नायक पीएससी वाहिनी उत्तर प्रदेश, पीएससी वाहिनियां जो होती हैं, ठीक है, उनके जो सेना नायक होते हैं उनको भेजा गया है। और क्या कहा गया है देखिए, कृपया अवगत कराना है कि लगभग साठ हजार आरक्षियों की भर्ती निकट भविष्य में होना संभावित है तथा भर्ती होने के उपरांत शीघ्र ही उन्हें प्रशिक्षण केंद्रों में छह माह का आधारभूत प्रशिक्षण कराया जाना होगा। ये छह महीना का प्रशिक्षण किसका होगा? कांस्टेबल का होगा। आप ऐसा नहीं समझिएगा कि आईटीआई पीटीआई का छह महीने होगा। आईटीआई पीटीआई का जो प्रशिक्षण होता है वो तीन महीने के लिए होता है, इस चीज को आप जान लीजिए। उक्त रिक्रूट आरक्षियों के आधारभूत प्रशिक्षण हेतु बाह्य विषयों के प्रशिक्षण कार्य के लिए काफी संख्या में मुख्य आरक्षी और आरक्षी आईटीआई एवं पीटीआई की आवश्यकता होगी। इस हेतु मुख्य आरक्षी या आरक्षी को आईटीआई कोर्स एवं पीटीआई कोर्स कराया जाना प्रस्तावित है, यानी कि पहले उनको कोर्स कराया जाएगा फिर वो आप लोगों को कोर्स कराएंगे। अतः अनुरोध है कि प्रत्येक कमिश्नरेट, जनपद या पीएससी वाहिनी से प्रशिक्षण कार्य के लिए आईटीआई कोर्स हेतु दस एवं पीटीआई कोर्स हेतु दो, कुल बारह इच्छुक मुख्य आरक्षी या आरक्षियों के नामांकन जो निम्नलिखित अर्हताएं या शर्तें पूर्ण करते हों। तो अब आप जान लीजिए, क्या पूरे उत्तर प्रदेश से सिर्फ बारह लोगों को भेजा जाएगा? नहीं भाई, हर एक जिले से बारह।
क्या हर एक जिले से बारह लोगों को भेजा जाएगा, हर एक जिले से बारह, जैसे कानपुर हो गया, हर जगह से। और जहां जहां पे पीएससी की रिजर्व बटालियन है, यानी पीएससी की बटालियन है, उनसे भी बारह इच्छुक लोगों को, उनसे अलग बारह, दस पीटीआई के लिए, यानी जो फिजिकल ट्रेनर होते हैं, आईटीआई के लिए, आईटीआई के लिए, ठीक है, कुल यहाँ पे देखिए आईटीआई के लिए दस, पीटीआई के लिए दो, यानी कि बारह, एक जिले से कितना, बारह। तो जैसे अगर आपको मान लीजिए आपका भी टारगेट रहता है कि मैं भी कांस्टेबल में हो जाऊंगा, फिर जाऊंगा आ, कि आ, मतलब आईटीआई और पीटीआई बनना चाहता हूं, बहुत लोगों का ये चाहत रहता है, क्या बहुत लोगों का ये चाहत रहता है कि मैं भी जाके ये कोर्स कराना चाहता हूं। तो आप इस चीज़ को भी जान लीजिए क्या क्या नहीं होना चाहिए। तो देखिए, आपकी एज 40 वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए। बहुत लोग जब कांस्टेबल बन जाएंगे तो सोचेंगे कि मैं आईटीआई बन जाऊं या पीटीआई बन जाऊं, किसी ट्रेनिंग सेंटर में चल जाऊं। तो ये चीज़ आप जान लीजिए, 40 वर्ष अधिकतम एज, विगत पाँच वर्षों में, यानी जो पिछला पाँच वर्ष बीता है, दीर्घदंड लघुदंड से दंडित न किया गया हो, सत्यनिष्ठा प्रमाण पत्र न रोकी गई हो, प्रतिकूल मंतव्य प्रदान न किया गया हो, दीर्घदंड लघुदंड सत्यनिष्ठा रोके जाने की संभावित रोके जाने की कार्यवाही प्रचलित न हो तथा आपराधिक अभियोग पंजीकृत न हो। अब पीटीआई कोर्स की, ये तो आईटीआई कोर्स का हो गया। पीटीआई कोर्स के लिए जो फिजिकल ट्रेनर होते हैं वहां पे <coughs> पैंतीस वर्ष से अधिक न हो, और <coughs> बाकी सेम ही है। तो देखिए, जो पुलिस महानिदेशक हैं यानी डायरेक्टर जनरल है प्रशिक्षण के, तिलोत्तमा वर्मा। उसके बाद अच्छा ये सोचिए लेटर कहाँ गया होगा, तो देखिए यहाँ पे प्रयागराज में। पीआरजे कहाँ का कोड है, पीआरजे कोड जो है आपका प्रयागराज है। तो अब हम लोग <clears throat> बात किया जाए, एक अनुमान लगाया जाए, अगर आपका एग्जाम कब तक हो, फिर इन लोगों का ट्रेनिंग, मान लो इन लोगों का नाम वाम चला जाता है और इन लोगों का ट्रेनिंग जो ये आईटीआई पीटीआई हैं, इनका ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाता है कब से, जुलाई, मान लो जुलाई तो खत्म ही मान लो, अगस्त से लेके अक्टूबर तक इनका ट्रेनिंग हो जाता है। कब से? अगस्त से लेके अक्टूबर तक हो जाता है इनका ट्रेनिंग। और इसी बीच में मान लीजिए जुलाई अगस्त में आपका एग्जाम हो जाता है, तो उसके बाद आपका फिजिकल और मेडिकल, इसके लिए कम से कम मैं जहां तक सोचता हूं कम से कम चार महीने तो चाहिए ही, मुझे जहां तक लगता है।
तो आपका ट्रेनिंग जहां तक लगता है कि मतलब अनुमान ही मैं कह रहा हूं, एक चार महीनों के बाद आपका ट्रेनिंग हो सकता है। क्या चार महीनों के बाद मान के वही चला जाए कि आपका दिसंबर लास्ट या जनवरी में इनका कोशिश रहेगा आपका जरूर ट्रेनिंग, क्योंकि देखिए इन लोगों ने अपनी तैयारी स्टार्ट कर दी है, रिटन एग्जाम हुआ नहीं, ये लोग अपना तैयारी स्टार्ट कर दिए हैं, तो ट्रेनिंग में भेजने में देर नहीं करेंगे। मैं आपको पहले से ही कहते आया हूं कि फील्ड में पुलिस कांस्टेबल की बहुत कमी हो गई है, इस बात को आप जान लीजिए। फील्ड में पुलिस कांस्टेबल की बहुत कमी हो गई है। कैसे मैं कह रहा हूं देखिए, क्योंकि बहुत लोग कांस्टेबल से हेड कांस्टेबल में प्रमोशन हो गए, ठीक है, तो इन सब वजहों से पुलिस कांस्टेबल की बहुत कमी है अभी फील्ड में। तो ये लोग इस भर्ती को जल्द से जल्द कराने की कोशिश करेंगे। आप अपनी तैयारी में लगे रहें और पूरा जी जान झोंक दें भाई, पूरा जी जान अपना लगा दें और सिलेक्शन ले लें। तो जय हिंद जय भारत लिखना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।